Unlock your success with Learn and Grow Better channel. Hello my dear students, how are you all? Welcome back to our channel. Kindly show your love, please like, share and subscribe the channel. So as you already know, अब हमने Chapter 2 ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है। Chapter 2 यानी कि Acids Bases and Salts Science class 10 का ये टॉपिक है। बेसिकली इसमें हमने काफ़ी सारे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर डिस्कस किए। बिल्कुल इसी तरीके से हमारे जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर है वो हम अपनी वीडियो के थ्रू कवर आउट करेंगे, ताकि चैप्टर की मेन अंडरस्टैंडिंग भी आपको समझ में आएगी, चैप्टर में क्या समझाया गया है वो धीरे-धीरे आपका क्लियर होगा और क्वेश्चंस को कैसे अप्लाई करना है, क्या कॉन्सेप्ट है, ये भी आपका क्लियर होगा। So are you ready to go? Let's get started. What happens when calcium carbonate is made to react with hydrochloric acid? Give the equation of the reaction. So basically आपको क्वेश्चन में बोला है जब कैल्शियम कार्बोनेट अगर हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो प्रोडक्ट की फॉर्मेशन क्या होगी। अब हर एक इक्वेशन को हम याद तो नहीं कर सकते, ये धीरे-धीरे प्रैक्टिस के थ्रू आपको समझ आती चली जाएंगी। तो आपको यहाँ पर लॉजिक क्या ध्यान रखना है, कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम क्या है यहाँ पर मेटल, तो जब मेटल कार्बोनेट को एसिड के साथ रिएक्ट किया जाता है, कोई भी मेटल कार्बोनेट जब एसिड के साथ रिएक्ट होता है तो क्या प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है? यस, सॉल्ट बनता है, वाटर बनता है and carbon dioxide gas evolve होती है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। Metal carbonate react with acid to form salt, metallic salt, water and carbon dioxide gas. तो अब कैल्शियम कार्बोनेट और हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, तो जब ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे तो आपको थोड़ा अंदाज़ा हो जाएगा कि जो सॉल्ट बनेगा वो क्या होगा, कैल्शियम क्लोराइड होगा, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड भी इवॉल्व होगी, वाटर भी इवॉल्व होगा, तो थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा यहाँ का सी ए और यहाँ का सी एल, तो बन गया कैल्शियम क्लोराइड। अब कैल्शियम क्लोराइड को कैसे लिखते हैं, इसका आपका फॉर्मूला मेकिंग प्रोसेस जो क्रिस क्रॉस वाला था, जो Chapter 1 में सीखा था, बिल्कुल वैसे ही। तो कुछ इक्वेशन बहुत इजीली आप याद कर सकते हैं अगर आपको कॉन्सेप्ट पता हो। Till then take care, thanks for watching and please subscribe the channel. Don't forget to hit the bell icon.